जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक शुक्ला और आज का टॉपिक है volcano. Volcano के बेसिक्स के बारे में मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में बहुत बातें कर ली हैं। आज हमारा फोकस volcano के ऊपर रहेगा। इस पार्टिकुलर टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चंस एग्जाम में, हर एग्जाम में आते हैं और अगर वोल्केनिक लैंडफॉर्म को मिला दिया जाए तो लगभग चार से पाँच क्वेश्चन सिर्फ इसी टॉपिक से ही आ जाते हैं। तो मैं आज यहाँ पे सिर्फ volcano के बारे में बात करूँगा। अगली क्लास में मैं वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स के बारे में बात करूँगा। Volcano के बेसिक्स को मैंने प्रीवियस क्लासेस में बता दिया है, तो आपको अगर बेसिक्स जानना है तो आप प्रीवियस क्लासेस ज़रूर देखें। और यहाँ पे हम सिर्फ volcano के बारे में बात करेंगे और आने वाली क्लास में हम वोल्केनिक लैंडफॉर्म को पढ़ेंगे। तो आइए volcano को देखते हैं। Volcano, सभी लोग ध्यान दीजिएगा। Volcano on the basis of eruption, हमारा पहला, हमारा पहला हेडिंग है on the basis of eruption. ये क्या होता है? इरप्शन के बेसिस पे volcano को हमने कैटेगराइज किया है दो पार्ट में, on the basis of mode of eruption और एक और है जो आगे आने वाला है, वो सरप्राइज है आपको, वो आप सबको पता होगा। पहले हम इस स्टफ वाले को निपटा देते हैं। On the basis of mode of eruption, ये क्या होता है कि volcano eruption कैसे होता है, उसका बेसिस क्या होता है। उसके दो बेसिस हैं, एक होता है सेंट्रली इरप्शन, एक होता है फिशर इरप्शन। एक होता है सेंट्रल इरप्शन, एक होता है फिशर इरप्शन। तो हम पहले टाइप को पढ़ेंगे सेंट्रली इरप्शन। हमारा मेन हेडिंग क्या है, हमने दो पार्ट में बांटा है, on the basis of mode of eruption, और अगला है हमारा on the basis of periodicity of eruption, यानी कि कैसे कैसे और कौन-कौन से पीरियोडिक volcano है, कब कब ये फटते हैं। जैसे उन active volcano, dormant volcano, extinct volcano, ये टाइम, टाइम टू टाइम होता है ना। जैसे एक्टिव volcano हमेशा एक्टिव है, डॉर्मेंट कब फटता है, एक्सटिंक्ट फटेगा या नहीं फटेगा, इन चीज़ों के बारे में हम अलग पढ़ते हैं। तो हम सबसे पहले पढ़ते हैं on the basis of eruption. On the basis of eruption यानी कि इरप्शन के बेसिस पे volcano को हमने कितनी टाइप्स में बांटा है। तो हमने इरप्शन के बेसिस पे volcano को दो टाइप में बांट दिया है। पहला आता है हमारा सेंट्रली इरप्शन, दूसरा आता है हमारा फिशर इरप्शन। सेंट्रली इरप्शन कैसे होता है, क्या है ये सेंट्रल इरप्शन, क्या है ये सेंट्रली इरप्शन। पहली बात तो हम जान लेंगे कि सेंट्रल इरप्शन यानी कि कन्वर्जेंस के कारण होता है। जब दो प्लेटें आपस में कन्वर्ज करती हैं तो एक प्लेट नीचे चली जाती है, एक प्लेट नीचे चली जाती है, जिससे क्या होता है, एस्थेनोस्फीयर में lava का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो बढ़ जाता है। lava वहाँ पे एस्थेनोस्फीयर में बढ़ जाता है, जिसके कारण एक तरह का प्रेशर जनरेट होता है और volcano यहाँ पे मार्जिन्स पे volcano फट जाता है। ठीक है, ध्यान से समझिएगा।
जब दो प्लेटें आपस में कन्वर्ज करती हैं, ये कन्वर्जेंस आप देख रहे हो ना, ये देखिए, ये कन्वर्जेंस, ये कन्वर्जेंस पहली हेडिंग क्या है? कन्वर्जेंस का मतलब है कि जब दो प्लेटें आपस में कन्वर्ज करती हैं, जब दो प्लेटें आपस में कन्वर्ज करती हैं तो एक प्लेट क्या होती है, नीचे चली जाती है। एक प्लेट कौन सी, जो भारी प्लेट होती है वो नीचे चली जाती है। जब वो नीचे जाती है एस्थेनोस्फीयर में पहुंचती है, तो एस्थेनोस्फीयर में पहले से ही lava है, magma जिसको हम कहते हैं, ठीक है, magma है। magma यहाँ पे पहुंचा, ये और एक्स्ट्रा magma हो गया, जिसके कारण क्या हुआ, वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, दबाव बना, प्रेशर बना। प्रेशर इतना बना कि वो फोड़ के, क्रस्ट को फोड़ के यहाँ पे volcano आ गया। क्या आ गया, volcano आ गया। ये होता है सेंट्रल इरप्शन। एक सेंटर से आ रहा है, देखिए ना, volcano एक सेंटर से उठा और यहाँ पे एक volcano बन गया, ठीक है, एक volcano बन गया, ठीक है। ये सेंट्रल इरप्शन होता है बेसिक, ठीक है। ये डिस्ट्रक्टिव मार्जिन्स में होता है। ये डिस्ट्रक्टिव मार्जिन्स क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने प्रीवियस क्लासेस में बहुत अच्छे से बताई हैं। यहाँ पे मैं सीधा सीधा सिंपल सिंपल इन्हें समझाता चलूँगा। Volcano जो होता है on the basis of mode of eruption में पहला हम पढ़ रहे हैं सेंट्रली इरप्शन। सेंट्रली इरप्शन किसके कारण होता है, तो कन्वर्जेंस के कारण होता है, और ये डिस्ट्रक्टिव मार्जिन्स पे होता है। अब जिन बच्चों ने प्रीवियस क्लास देखा उनको पता है डिस्ट्रक्टिव मार्जिन्स तभी बनता है जब दो प्लेटें आपस में कन्वर्ज करती हैं, यानी कि डिस्ट्रक्ट होती हैं, यानी कि डिस्ट्रक्ट होती हैं, और मार्जिन्स पे क्या बन जाता है हमारा, क्या बन जाता है हमारा volcano. ये मार्जिन ही तो है, ये देखिए volcano यहाँ नहीं फटेगा, volcano कहाँ फटेगा, यहाँ फटेगा। volcano कहाँ फटेगा, यहाँ फटेगा। मार्जिन्स पे क्या फटेगा, volcano फटेगा। समझ में आया? यानी कि डिस्ट्रक्टिव मार्जिन, जहाँ पे किसी चीज़ का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, ये देखिए ये प्लेट यहीं पे डिस्ट्रक्ट हो रही है और ये वाली प्लेट यहाँ पे है, तो इसी के मार्जिन पे क्या बनेगा, जहाँ पे प्रेशर क्रिएट होगा वहीं पे volcano बनेगा। तो सेंट्रली इरप्शन हमेशा डिस्ट्रक्टिव मार्जिन पर बनती है। और ये कैसी होती है शेप में, कोनिकल शेप की होती है। कैसी होती है, कोनिकल। आप देखिए ना, ये देखिए कोन के समान है ना ये वाला, आप देखिए ये कोन के समान दिख रहा है कि नहीं आपको, एक कोन दिख रहा है, तो ये कैसा होता है, कोनिकल होता है। जो अब देखिए ये यहाँ पे फिर आ गया रिंग ऑफ फायर और वोल्केनिक माउंटेन, आइलैंड, एक्सप्लोजिव, ये तीन चीज़ हम पढ़ेंगे एक एक करके। रिंग ऑफ फायर से क्या मतलब है, हमने देखा है पैसिफिक ओशियन में, हमने देखा है पैसिफिक ओशियन में रिंग ऑफ फायर है, यानी कि वहाँ पे volcano बहुत आते हैं, वो वॉल्केनिक, volcano का जोन है इसलिए उसको रिंग ऑफ फायर कहते हैं। वहाँ पे इतने वॉल्केनिक इरप्शन होते हैं कि उसको नाम दिया गया है रिंग ऑफ फायर। अब वहाँ पे वॉल्केनिक इरप्शन क्यों होता है, वहाँ पे ओशियानिक, ओशियानिक दो ओशियानिक प्लेट का कन्वर्जेंस हो रहा है, दो ओशियानिक प्लेट का कन्वर्जेंस हो रहा है। जब दो ओशियानिक प्लेट का कन्वर्जेंस होगा तो भारी वाली प्लेट एक प्लेट नीचे चली जाएगी और यही फिनोमिना यानी कि यही वाला फिनोमिना यहाँ पे होगा, तो वहाँ पे volcano का इरप्शन होगा। इसमें भूकंप भी आता है। समझ में आई बात, समझ में आई बात? तो आगे देखते हैं और क्या बताया गया है इसमें।
रिंग ऑफ फायर हमने देख लिया कि रिंग ऑफ फायर में भी ओशियन ओशियन प्लेट का कन्वर्जेंस हो रहा है, ओशियानिक ओशियानिक प्लेट का कन्वर्जेंस हो रहा है। वॉल्केनिक माउंटेन्स बन रहे हैं, वॉल्केनिक माउंटेन्स यानी कि समंदर के अंदर वॉल्केनिक माउंटेन्स बन रहे हैं, आइलैंड बन रहे हैं। यही वॉल्केनिक माउंटेन जब ज़्यादा बड़े volcano के रूप में होते हैं तो समंदर के पानी के ऊपर तक आ जाते हैं, और जब समंदर के पानी के ऊपर आ गए तो ये क्या बन जाते हैं, आइलैंड बन जाते हैं। इसी को तो हम आइलैंड कहते हैं, है ना, जो समंदर में ऐसे बना होता है, है ना, समंदर में जो लैंड होता है जो चारों तरफ पानी से घिरा होता है, उसी को तो हम क्या कह देते हैं, आइलैंड। ये आइलैंड हो गया, और अगर ये छोटा रह गया, छोटा माउंटेन बन गया वॉल्केनिक माउंटेन, तो ये क्या हो जाएगा, वॉल्केनिक माउंटेन। नहीं तो ये बड़ा हो गया तो क्या बन जाएगा, आइलैंड बन जाएगा। अभी देखिए ये बोल क्या रहा है, एक्सप्लोजिव। ये क्या होता है, एक्सप्लोजिव। एक्सप्लोजिव आप यहीं से समझ लीजिए कि कैसे एक्सप्लोजिव होता है। आपने देखा कि दो प्लेटें यहाँ पे आपस में क्या करी, कन्वर्ज करी, एक प्लेट अंदर गई, एक प्लेट बाहर रही, जो भारी प्लेट थी वही अंदर गई। यहाँ पे जाने के बाद इतना ज़्यादा अमाउंट में lava यहाँ पे हो गया क्योंकि ये भी गल गया। अब यहाँ पे प्रेशर क्रिएट हुआ तो एक्सप्लोजन ज़्यादा होगा ना, तेज़ी से फटेगा और तेज़ी से फट के क्या बनाएगा, volcano बनाएगा। यानी कि सेंट्रली इरप्टेड volcano कैसा होता है, एक्सप्लोजिव होता है। नेचर में कैसा होता है, एक्सप्लोजिव। तो हमने क्या क्या देख लिया, सेंट्रली इरप्शन कन्वर्जेंस के कारण होता है, डिस्ट्रक्टिव मार्जिन्स पे होता है, जहाँ पे डिस्ट्रक्शन हो रहा है मार्जिन पे ही क्या बनेगा आपका, माउंटेन बनेगा, और कोनिकल शेप में होगा। हमने देख लिया कोनिकल शेप में है ये, ये देखिए, है ना। और कैसा है, रिंग ऑफ फायर, जो रिंग ऑफ फायर एग्जाम्पल है इसका पैसिफिक ओशियन में, वो इसी सेंट्रली इरप्शन का एग्जाम्पल है। वॉल्केनिक माउंटेन्स बनते हैं इससे, वॉल्केनिक माउंटेन्स बनते हैं, आइलैंड बनते हैं, और कैसा होता है ये, एक्सप्लोजिव होता है नेचर में। आगे चले, यहाँ तक समझ में आ गया होगा, आगे चलते हैं। ये देखिए, ये है सेंट्रल इरप्शन, एक सेंट्रल से निकलता है, है ना, एक सेंटर से निकलता है। ये देखिए एक सेंटर से निकला और यहाँ पे विस्फोट कर गया, है ना, विस्फोट कर गया, तो ये क्या हो गया, सेंट्रली इरप्शन हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं। अब ये फिशर इरप्शन क्या होता है भाई? फिशर इरप्शन का मतलब होता है, देखिए दरारीय उद्भेदन। क्या होता है, दरारीय उद्भेदन, यानी कि दो प्लेटें हैं आपस में। देखिए दो प्लेटें हैं, एक प्लेट ये है और एक प्लेट ये है, ठीक है, एक प्लेट ये है। अब बीच में चलिए ऐसे समझाते हैं, एक प्लेट है, ठीक है, एक प्लेट है। अब यहाँ पे magma फ्लो हो रहा है। कहाँ पे magma फ्लो हो रहा है, जिसका बेसिक क्लियर है वही जान पाएगा, और बेसिक क्लियर करने के लिए प्रीवियस क्लासेस को आप जरूर देखिए। एस्थेनोस्फीयर में magma फ्लो हो रहा है, है ना, magma फ्लो हो रहा है, ठीक है, वो सेमी सॉलिड अवस्था में है। अब magma में क्या हो रहा है, कन्वेक्शनल करंट हो रहा है। अब ये भी किसी को नहीं पता होगा, जिसको नहीं पता है वो प्रीवियस क्लास जरूर देखिए, मैंने इसको बताया है। अब ये जो तुम्हारा semi solid molten lava, molten magma है, ये जिधर अगर मान लीजिए ये इधर जा रहा है तो इस प्लेट को ये आधा इधर लेके जाएगा और ये आधा इधर जा रहा है तो इस प्लेट को इधर ले जाएगा। देखिए दो अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। magma यहाँ पे अंदर देखिए, अंदर देखिए, ये जो magma है ये magma इधर जा रहा है। अब जब जिधर magma जाएगा उधर प्लेट भी खिसकेगी, तो प्लेट किधर खिसकने लगी, इधर, और इधर ये magma इधर जाने लगा। जब इधर जाने लगा तो ये प्लेट किधर खिसकी, इधर खिसकी, और ये बीच में क्या आ गया, बीच में दरार आ गया। बीच में क्या आ गया, दरार आ गया। समझ में आया? बीच में जब दरार आ गया तो यहीं से क्या निकल आया, lava निकल आया। क्या निकल आया, lava निकल आया। और ऐसे ऐसे ये फैलने लगा, ऐसे ऐसे ये फैलने लगा। कैसे हो गया, ये फैलने लगा, यही ज़मीन पे ही फैलने लगा, दरार से lava. अब देखिए ना, किसी छेद से अगर पानी निकलेगा तो ऐसे बहुत तेज़ निकलेगा, लेकिन अगर बहुत बड़ा लंबा दरार हो गया तो क्या पानी ऐसे फटाक से ऊपर की तरफ जाएगा कि ऐसे फैलने लगेगा? तो दरार से पानी फैलने लगता है। तो ये यहाँ पे जो आपका सेमी सॉलिड lava भी था ये भी फैलने लगा इसी दरार से। तो समझ रहे हैं, ये डाइवर्जेंस से क्रिएट हो रहा है। यहाँ पे यही बात ध्यान देने योग्य है कि सेंट्रली इरप्शन में कन्वर्जेंस हो रहा था, एस्थेनोस्फीयर में प्रेशर पड़ रहा था, एक्सप्लोजन ज़्यादा था, यानी कि जो इरप्शन था, मोड ऑफ इरप्शन था, वो एक्सप्लोजिव था। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम देखेंगे डाइवर्जेंस हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, डाइवर्जेंस हो रहा है। और क्या हो रहा है, और हम देखेंगे कंस्ट्रक्टिव मार्जिन पे। अब कंस्ट्रक्टिव मार्जिन पे देखिए, कंफ्यूज मत होइए। अगर आप यहाँ कंफ्यूज हो रहे होंगे तो आप प्रीवियस क्लासेस देखिए, आपके सारे बेसिक क्लियर हो जाएंगे, तब आपको लगेगा कि हाँ सर ये क्या बोल रहे हैं। डाइवर्जेंस में कंस्ट्रक्टिव मार्जिन क्या होता है। अभी दो चीज़ें, डाइवर्जेंस का मतलब दो चीज़ें आपस में दूर जा रही हैं, दूर जा रही है मतलब टूट रही हैं, टूट रही है मतलब क्या हो रहा है, टूट रही है मतलब क्या हो रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, कंस्ट्रक्शन यानी कि अब ये प्लेट, ये प्लेट आपस में दूर चली गई। अब मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए, ये प्लेट यहाँ से दूर चली गई, सॉरी, ये प्लेट दूर चली गई, ठीक है, ये प्लेट इधर चली गई, ये प्लेट इधर चली गई। आप ये पर्पल कलर को देखिएगा, ये अलग से आपको प्लेट नहीं दिख रही है बनी हुई, जो ज़मीन पे lava फैला हुआ है वो अलग नहीं बन गया, यानी कि कोई चीज़ कंस्ट्रक्ट नहीं हुआ। अब इसको मैंने ऐसे समझाया था कि जब दो लोग अलग होते हैं, दो लोग अलग होते हैं तो एक इंसान अपनी लाइफ में जाता है, एक इंसान अपनी लाइफ में, और दोनों आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, दोनों कंस्ट्रक्शन करते हैं, घर बनाते हैं, पैसा बनाते हैं, गाड़ी लेते हैं, तो क्या होता है, कंस्ट्रक्शन होता है। तो दो लोग अलग हो रहे हैं, डाइवर्जेंस हो रहा है, अलग हो रहे हैं, तो कंस्ट्रक्शन होगा। और ये जो फिशर इरप्शन होगा, देखिए इसी मार्जिन पे होगा, मार्जिन मतलब कंस्ट्रक्शन जहाँ हुआ है यहीं पे फिशर इरप्शन होगा, ये वाला भाग है ना, ये भाग में क्या हो रहा है, कंस्ट्रक्टिव मार्जिन है। समझ में आया?
सी फ्लोर, इसका एक एग्जांपल सी फ्लोर है। सी फ्लोर कैसे बनता है? इसी फिनोमिना से बनता है। सी फ्लोर इसी फिनोमिना से बनता है, जो हमने नियम यहाँ पे पढ़े हैं सेम यही नियम सी फ्लोर पे बनता है, इसीलिए सी का फ्लोर बड़ा होते जाता है और कम भी होते जाता है। कम कैसे होता है ये भी जान लीजिए। अगर दो आपस दो प्लेटें दरार से बन के टूट रही हैं, है ना, ये प्लेट इधर जा रही है, ये प्लेट इधर जा रही है, और एक प्लेट यहाँ है जो यहाँ से टूट रही है, है ना, एक प्लेट इधर जा रही है, एक प्लेट इधर, तो कहीं ना कहीं ये प्लेट आगे जाके इस प्लेट से मिल जाएगी, है ना, और ये जब में मिलेगी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सबडक्शन हो जाएगा। समझ रहे हैं, यहाँ पे क्या हो जाएगा, विनाश हो जाएगा, विनाश हो जाएगा। और यहाँ पे क्या हो रहा है, ये दूर जा रही है, दूर जा रही है, तो यहाँ पे किसी नए चीज़ का प्लेट का निर्माण होगा। आप देख रहे हैं, यानी कि डाइवर्जन से यहाँ पे दरारी उद्भेदन होगा, नए किसका निर्माण होगा, नए फ्लोर का निर्माण होगा। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये अंदर चली जाएगी, ये विध्वंस हो जाएगी, यहाँ पे क्या होगा, डिस्ट्रक्शन होगा। यानी कि जब डाइवर्जेंस होगा तो क्या बनेगा, कंस्ट्रक्शन होगा, सी फ्लोर बनेगा। लेकिन जब कन्वर्जेंस होगा तो volcano आएगा, मार्जिन्स पर डिस्ट्रक्शन होगा। समझ में आ रहा है? तो आप इसे देख लीजिएगा। लेस एक्सप्लोजिव होता है। अब ये क्या है, लेस एक्सप्लोजिव मतलब अब देखिए ना, दरार बड़ा बन गया, lava को निकलने का ज़्यादा रास्ता मिल गया। जब कम रास्ता था, एक जगह से एक सेंटर से निकलना पड़ता था तो वो फोड़ के निकलता था, तबाही मचा के। लेकिन अब रास्ता लंबा हो गया ना, एक एक डेढ़ डेढ़ किलोमीटर तक का दरार हो गया, तो अब दरार हो गया तो प्रेशर कम हो गया, प्रेशर कम हो गया तो अब एक्सप्लोजन कम हो गया। अब आराम से फैल के निकलेगा उसी दरार में से निकल निकल के, यानी कि एक्सप्लोजन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। आइए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे ये देखिए, अब ये देखिए यहाँ पे दरारी उद्भेदन हुआ है कि नहीं हुआ है। ये देखिए, ये सब दरार ही तो आपको दिख रहा है, और दरार से जब lava निकल रहा है तो देखिए फैल रहा है। क्या ये, क्या ये आप, आपको ऐसा दिख रहा है, कोनिकल शेप में दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, क्योंकि विस्फोट ही नहीं हुआ है, आराम से निकल गया तो हो गया ना। दरारी उद्भेदन में यही बनता है, ऐसे ही निकलता है, ठीक है। लेस एक्सप्लोजिव होता है, बहुत ही कम एक्सप्लोजन होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। On the basis of periodicity of eruption. अब ये क्या बवाल है, ये बवाल सिंपल बवाल है, इसको बच्चे क्लास सिक्स से ही रटते रटते चले आते हैं। एक होता है एक्टिव volcano, इस बेसिस पे हम बांट दिए हैं डॉर्मेंट और एक्सटिंक्ट। एक्टिव volcano ऐसे volcano हैं कि जब आप ऐसे बैठ के सेब खा रहे हो, अचानक से दग गया, आप अंदर गए दग गया, आप बाहर आए दग गया। डॉर्मेंट volcano क्या है, आप क्रिकेट खेल रहे हो, खेलते खेलते दो तीन साल हो गया, आप volcano के पास चले गए, volcano के पास ही पिच बना ली, और फिर एक दिन क्या हुआ, आपको पता है कि तीन चार साल नहीं दगा है, अब यहीं पे पिच विच बना के खेलने लगे, और अचानक से एक दिन क्या हुआ, दग गया, डॉर्मेंट। एक्सटिंक्ट क्या है, एक्सटिंक्ट क्या है कि भाई वो कभी दगा रहा होगा, और अब दगने की संभावना ही नहीं है, ना तो प्रेजेंट में दग रहा है ना तो फ्यूचर में दगने की संभावना है, तो वो एक्सटिंक्ट हो गया। डॉर्मेंट क्या है, कभी दगा रहा होगा लेकिन अभी नहीं दग रहा है, प्रेजेंट में नहीं दग रहा है, लेकिन फ्यूचर में दगने की पूरी संभावना हो सकती है। समझ में आया बात? यानी कि एक्टिव volcano ऐसा है जो खूब दग रहा है, एकदम कभी भी दग जा रहा है, छींके दग गया है ना, उड़ के जा रहे हो दग गया, सेब काटे दग गया। डॉर्मेंट volcano क्या है, पास्ट में कभी दगा था, प्रेजेंट में नहीं दग रहा है, लेकिन फ्यूचर में दग सकता है। इंस्टिंक्ट का क्या मतलब है भाई, ये बताता है कि मैं कभी दगा हुआ था, ना तो अब प्रेजेंट में दगूंगा ना तो मैं फ्यूचर में दगूंगा, मेरा काम तमाम, खत्म, मैं एक्सटिंक्ट हो चुका हूँ। ठीक है, अब ये तो हो गया हमारा कि volcano को हमने दो बेसिस पे बांट दिया था और उसको हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे volcano के lava के बारे में। किसके बारे में? volcano के lava के बारे में। volcano का इरप्शन हुआ, अब चाहे वो फिशर हो चाहे वो सेंट्रली हो, निकल क्या रहा है, कॉमन चीज़ क्या निकल रही है? कॉमन चीज़ निकल रही है lava. अब उसी कॉमन चीज़ को पढ़ना है कि lava भी क्या अलग-अलग तरीके का हो सकता है। जैसे फिशर इरप्शन से जो lava निकल रहा है क्या वो अलग होता है कि सेंट्रली इरप्शन से निकला हुआ lava अलग होता है? ऐसा कुछ होता है क्या? उसी को स्टडी हम किस में करेंगे, इस टॉपिक में lava को पढ़ेंगे। आइए तो पढ़ते हैं। जी हाँ, lava को भी हमने क्या कर दिया, बांट दिया है एसिडिक और बेसिक lava में। एसिडिक और बेसिक lava में हम पढ़ेंगे पहले एसिडिक lava होता क्या है, एसिडिक lava होता क्या है। अब देखिए एसिडिक lava, जब आपको एसिडिक एसिडिटी हो जाती है तो आपके पेट में क्या होने लगता है, गैस बन जाती है, आपका पेट दर्द करने लगता है, प्रेशर बन जाता है, एकदम से पेट टाइट हो जाता है ना। ये सारी चीज़ें आपने अनुभव की होंगी। तो अपने रियल लाइफ एग्जांपल से इस चीज़ों को समझिए। एसिडिक हो जाता है यानी कि टाइट हो जाता है। टाइट का मतलब क्या हो गया, बहुत टाइट हो गया। एसिडिक का मतलब पेट टाइट हो गया। तो बस एसिडिक का मतलब ही क्या है, टाइट हो गया, यानी कि इसमें सिलिका ज़्यादा हो गई। सिलिका ज़्यादा हो गया यानी कि सिलिका कंटेंट ज़्यादा हो गए तो क्या हो गया, सिलिका कंटेंट ज़्यादा हो गए और मिनरल्स क्या हो गए इसमें, कम हो गए। मिनरल्स क्या हो गए इसमें, कम हो गए। ठीक है, देखिएगा, मान लीजिए हमने ये क्या ले लिया है, lava ले लिया है। lava का एक छोटा सा टुकड़ा जिसको हम अच्छे से देख रहे हैं किसमें, ठीक है, किसी लेंस, किसी लेंस से देख रहे हैं इसको। ठीक है, अब हमको क्या दिखा कि भाई इसमें जो ये येलो येलो दिख रहा है ये सिलिका है और ये जो ब्लू ब्लू दिख रहा है ये मिनरल है। मिनरल हमको कम दिख रहा है, सिलिका हमको ज़्यादा दिख रहा है। अब आप बताइए क्या बालू बहता है बहुत तेज? सबका जवाब होगा नहीं सर, बालू कहाँ बहता है। सिलिका कंटेंट क्या हो गया उसमें, ज़्यादा हो गया और मिनरल कम हो गया। अब आप ही बताइए अगर बालू ज़्यादा हो जा रहा है और मिनरल कम है तो क्या आपका जो lava है वो बहेगा? अरे आपको बताइए, आप कोई ऐसा सोल्यूशन बना रहे हो जिसमें बालू ज़्यादा हो गया, वो बहेगा? नहीं बहेगा। तो इसमें क्या हो गया, एसिडिक lava में हम देखेंगे, एसिडिक lava में जो सिलिका कंटेंट है वो ज़्यादा होता है। परसेंट किताबों में डिफरेंट हो सकते हैं, ये परसेंट याद मत कीजिएगा, बस इतना याद कीजिएगा कि सिलिका ज़्यादा होता है, मिनरल कम होता है। ओके, आगे चलते हैं।
फ्लो स्लो होता है, यानी कि धीरे बहेगा। ये बात मैंने आपको बताई क्यों धीरे बहेगा, सिलिका ज़्यादा होने के कारण धीरे बहेगा, ठीक है। हाईली विस्कस, ये पेपर में ऐसे वर्ड आते हैं कि जा क्या एसिडिक lava हाईली विस्कस होता है? जी हाँ, हाईली विस्कस। हाईली विस्कस का मतलब, विस्कस का मतलब जिसका फ्लो होने का रेट जो है वो स्लो होता है। विस्कस किसे कहते हैं? जिसका जो फ्लो रेट है वो स्लो हो। क्या हो? स्लो हो। Flow slow, flow slow. Viscous का मतलब क्या है? फ्लो स्लो। हाईली विस्कस है, बहुत ज़्यादा, इसका जो फ्लो है वो बहुत स्लो है। समझ में आया? अब क्या है? लो टेम्परेचर। इसका टेम्परेचर कैसा है? बहुत ही ज़्यादा लो है। टेम्परेचर क्यों लो हो जाएगा? मिनरल कम है, मिनरल कम है, ठीक है, और इसमें क्या है? सिलिका कंटेंट ज़्यादा है, ठीक है, इसीलिए क्या होता है, इसका टेम्परेचर जो है वो बहुत ही कम होता है। लाइट इन कलर, अब मिनरल्स के होने से ही तो कलर आता है, लेकिन इसमें मिनरल की ही कमी है तो क्या हो जाएगा, इसका फ्लो जो हो जाएगा वो स्लो हो जाएगा। आगे देखते हैं बेसिक lava को। ये समझ लिया आपने, acidic, more silica, less mineral, flow slow, highly viscous, low temperature, light in colour. Light in colour क्यों है? क्योंकि मिनरल कम है। आइए आगे देखते हैं बेसिक lava को। अब ये बेसिक lava क्या है? बेसिक lava का मतलब ये है जिसमें लेस सिलिका हो। सेम वही चीज है, लेस सिलिका। ये देखिए इसमें सिलिका कंटेंट क्या है? कम है। सिलिका कंटेंट क्या है? कम है। लेकिन हम मिनरल क्या देखेंगे? मिनरल इसमें बहुत होते हैं। मिनरल क्या होते हैं इसमें? बहुत ज़्यादा होते हैं। अब आप सोचिए, अब इसमें मिनरल आ गया तो पहला एक सवाल आ जाएगा, पहला एक आंसर ही आ जाएगा, मिनरल ज़्यादा डार्क इन कलर, मिनरल ज़्यादा डार्क इन कलर, यानी कि less silica more mineral, more mineral, sorry more mineral, flow fast. अब देखिए सिलिका कम हो गई तो फास्ट ही तो फ्लो होगा, है ना। सिलिका कम हो गई तो फ्लो कैसा होगा? फास्ट हो जाएगा। लेस विस्कस, यानी कि लेस विस्कस। अब विस्कोसिटी इसकी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी ना। विस्कोसिटी का मतलब क्या बताया था हमने? फ्लो स्लो। लेस विस्कस का मतलब जो इसकी स्पीड होगी, जो इसकी स्पीड होगी वो कैसी होगी? अच्छी खासी होगी, बहेगा ये, क्या बहेगा? स्पीड इसकी क्या होगी? अच्छी खासी होगी। लेस विस्कस का मतलब स्पीड ज़्यादा, हाईली विस्कस का मतलब स्पीड कम। समझ में आया? अब इसमें क्या है, एक और चीज़ देख रहे हो, हाई टेम्परेचर। हाई टेम्परेचर क्यों? सिलिका कम है, मिनरल ज़्यादा है, हाई टेम्परेचर। बेसाल्ट, क्वेश्चन इसी इसी ऐसे से सीधा वर्ड रख देता है कि जो बेसाल्ट बनता है, सी फ्लोर बनता है, वो और क्या बोला जाता है, उसको बेसाल्ट बोलते हैं। सी फ्लोर किससे बनता है? मोस्टली वो किस, कौन से lava से बनता है? बेसिक lava से बनता है, ठीक है, समझ में आया। डार्क इन कलर होता है। डार्क इन कलर क्यों होता है? मिनरल ज़्यादा है, मिनरल के होने से इसका कलर कैसा हो जाता है? डार्क हो जाता है। तो आपने बेसिक lava को पढ़ लिया, less silica, more minerals, flow slow, flow fast, sorry, less viscous, high temperature, basalt, sea floor, dark in colour. समझ में आ गया। अब हम पढ़ लेते हैं some important terms related to volcano. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी बीपीएससी के टीआरई के एग्जाम में भी ये वाला क्वेश्चन आया था, ये वाला टफ, टफ क्या होता है, ठीक है। सिंडर सीडीएस में आ चुका है, वॉल्केनिक बॉम्ब यूपीएससी प्री में आ चुका है, टेफ्रा, टेफ्रा भी आ चुका है आपके पीसीएस में, वॉल्केनिक प्लग ये भी आ चुका है। तो आपको सही से समझना होगा कि इनका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो आप आइए इसको समझते हैं। अब ये सिंडर क्या होता है? Little lava particle in air that deposits after cooling, black dust. अब देखिए volcano का इरप्शन होगा तो उसमें से धूल, lava, लाख, magma ये सब निकलेगा ना जब वॉल्केनिक इरप्शन होगा। तो जो छोटे-छोटे lava पार्टिकल्स होते हैं जो हवा में उड़ते रहते हैं, छोटे-छोटे lava पार्टिकल्स जो हवा में उड़ते रहते हैं और जब ठंडे हो जाते हैं तो आके जम जाते हैं, है ना। जब ठंडे हो जाते हैं तो आके जम जाते हैं, ऐसे उड़ते रहते हैं और जब नीचे गिरते हैं तो इसी volcano के ऊपर आप आके जम जाते हैं। समझ में आया? ठीक है। तो ये हो गया सिंडर। अभी आगे देखेंगे वॉल्केनिक बॉम्ब क्या है। वॉल्केनिक बॉम्ब क्या है? वॉल्केनिक बॉम्ब का मतलब होता है the large lava particles in the air. Large, अब बड़े पार्टिकल्स जो एयर में होते हैं, volcanic bombs are greater than cinder, बस इतना ही है। सिंडर क्या होता है? छोटे-छोटे lava पार्टिकल्स होते हैं जो हवा में होते हैं, बाद में कूल होके गिर जाते हैं ब्लैक डस्ट की तरह। वॉल्केनिक बॉम्ब थोड़े बड़े होते हैं, सिंडर से बड़े होते हैं, बस इतना ही अंतर है। टेफ्रा क्या होता है? Dust particle fragmented rock during eruption. जो धूल के कण बहुत तेजी से निकलते हैं उनको टेफ्रा कहते हैं। फ्रेगमेंटेड रॉक यानी कि चट्टानें टूट जाती हैं ना, चट्टानें जब टूटेंगी तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं? टेफ्रा कहते हैं, ठीक है। डस्ट पार्टिकल या फिर फ्रेगमेंटेड रॉक जब इरप्शन होता है, ये जो टूटते हैं इन्हीं को हम टेफ्रा कहते हैं। टफ क्या होता है? A light porous rock formed by consolidation of volcanic ash. अब ये जो वॉल्केनिक ऐश होता है यानी कि, अ, जो ज्वालामुखी का राख होता है, इससे जो जब ये ठंडा होता है तो एक क्या बन जाता है? पोरस रॉक बन जाता है। पोरस का मतलब थोड़ा सा छेद छेद नुमा, जिससे कोई भी चीज़ आर पार जा सकती हो, पोरस हो जाता है, ठीक है। Light porous rock formed by consolidation of volcanic ash. Tuff आया था, टफ किससे रिलेटेड होता है, ये क्वेश्चन आया था बीपीएससी टीआरई में, तो वो वॉल्केनिक ऐश से रिलेटेड होता है। वॉल्केनिक प्लग्स, वॉल्केनिक प्लग्स क्या होता है? कभी-कभी क्या होता है, जो volcano का रास्ता होता है, ऐसे रास्ता है, इसी रास्ते से volcano फट रहा था, कुछ टाइम बाद जब इसको प्रेशर नहीं मिलता तो ये जो lava है इसी में फंस जाता है, इसी में फंस जाता है और ठंडा हो जाता है। इसी को हम वॉल्केनिक प्लग कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? वॉल्केनिक प्लग्स कहते हैं। अब ये पायरोक्लास्टिक, पायरोक्लास्टिक फ्लो क्या होता है? Fast moving current of hot gas, fast moving current of hot gas and volcanic matter that flows along the ground that away from the volcano. Simply करके बताता हूँ इसको।
पायरोक्लास्टिक फ्लो का मतलब होता है जब भी volcano का इरप्शन होता है, volcano का इरप्शन होता है तो जो lava निकलता है वो गैस और रॉक्स को गला, जैसे रॉक्स हैं वो तो गल जाएँगे, उसमें बहुत सारी गैसेस भी होंगी, उसमें बहुत सारे क्या होंगे, आसपास के जो कूड़े करकट होंगे वो भी तो lava के संपर्क में आते ही गल जाएँगे, और जब वो गल जाएँगे तो वो बहने लगेंगे। उनका टेम्परेचर 3000 से 4000 डिग्री सेंटीग्रेड बहुत सेल्सियस, सॉरी सेल्सियस होता है, इतना ज़्यादा टेम्परेचर होता है कि उनके संपर्क में आते ही कोई भी चीज़ हो वो गल के पानी बन जाती है और बहने लगती है। इसी फ्लो को हम पायरोक्लास्टिक फ्लो या फिर लहर कहते हैं। समझ में आया, या फिर लहर कहते हैं। क्वेश्चन ये भी आता है लहर वर्ड किससे रिलेटेड है, तो पायरोक्लास्टिक फ्लो से रिलेटेड है। जब भी volcano से lava निकलता है तो अपने साथ जितने भी पत्थर है, जितने भी डेब्रीज हैं, जितने भी डस्ट हैं, जितने भी गैस है, बहते हुए दूर जाते हैं, उन्हें को हम पायरोक्लास्टिक फ्लो कहते हैं। क्रेटर क्या होता है? Bowl shaped opening mouth of a volcano, bowl shaped opening mouth of a volcano, जहां से volcano निकलता है, जहां से volcano निकलता है, ये volcano है, यहां से इस सेंटर से volcano का lava आया, यहां से निकला, इसी को हम क्या कहते हैं, क्रेटर कहते हैं। लेकिन जब एक्सप्लोजन बहुत तेज हो जाता है, प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, तो volcano क्या करता है, इतना तोड़ के निकल जाता है, यानी कि ज़्यादा तोड़ देता है, क्रेटर वेटर उखाड़ देता है। और जब volcano का माउथ ऐसे बन जाए, volcano का माउथ इस तरह बन जाए, ना कि इस तरह, जब इस तरह रहेगा, छोटा माउथ रहेगा तो क्या होगा, छोटा माउथ रहेगा तो क्रेटर, और अगर बड़ा माउथ बन गया तो कैल्डेरा बोलते हैं, उसे क्या बोलते हैं, कैल्डेरा बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने some important terms related to volcano पढ़ा। अभी ये volcano कंप्लीट नहीं हुआ है, इससे रिलेटेड अभी वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स हमें पढ़ने हैं जो आगे आने वाले लेक्चर्स में मैं कवर करूंगा। तो जिन्होंने भी अभी प्रीवियस क्लासेस नहीं देखे हैं उन सबको देख के volcano इसे देखिए और आने वाले लेसन को जरूर समझिए, क्योंकि इसी चैप्टर से हम कितने चार से पाँच क्वेश्चंस करने वाले हैं, चार से पाँच क्वेश्चंस करने वाले हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट लेसन है, तो हम बने रहिए मेरे साथ और पढ़ते रहिए। मैं NCERT को कवर कर रहा हूँ, ये सीरीज़ मैंने स्टार्ट की है, मेरे चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको कवर करते रहिए। अगर ये आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं इस वीडियो को, इन वीडियो को कंटिन्यू रखूँ और लगातार वीडियोज़ को बनाता रहूँ। और हाँ, अगर कोई भी फीडबैक हो तो comment box में ज़रूर बताइएगा। Thank you.